आप देख सकते हैं कि यह उपर से कित्ता क्रिस्पी है और अंदर से उतना ही सौफ्ट है मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ आप देख सकते हैं आप सबी के लिए फ्रेस हरे मटर के नास्ते की रेसेपी लेके आई हूँ यह नास्ता बनाने में बिल्कुल जादा टाइम में ही लगता है और खाने में भी बहुती यह टेस्टी लगता है तो सबसे पहले हम एक मिक्सी का जार लेंगे और जार के अंदर हम यह प्रेस हरे मटर एड़ करेंगे आप चाहे तो हरे मटर को हलका सा उबाल भी सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल भी उबाला नहीं है अब इसके अंदर मैं दो हरे मीर्च को इस तरीके से काट के एड़ करूँगी तीखा उप अपने पसंद के अनुसर कम जादा कर सकते है और आदा इंच अध्रक के तुकड़े को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है आप चाहे तो इसके अंदर तीन से चाल लशन की कलिया भी एड़ कर सकते हैं और इसके अंदर मैं थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा धनिया एड़ करूँगी ये टोटल ऑप्शनल है अब ढ़का लगा के इसे हम ग्राइंड कर लेंगे इसका हमें पूरा फाइन पेस्ट तयार नहीं करना है इसे हमें दरदरा ही ग्राइंड करना है मिक्सर को हम बन करके चालू करके इसे पीसेंगी कंटिन्यू हमें मिक्सर को नहीं चलाना है अब मैंने इसे दर्दरा पीस लिया हुआ है आप देख सकते हैं अब हम चलते हैं next process में आज जो मैं हरे मटर का नास्ता बनाने वाली हूँ वो नास्ता में इस सूजी के साथ बनाने वाली हूँ तो मैंने एक कप के करीब ये बारिक वाली सूजी ली है यह एक कप, दो कप और यह तीन कप, अब सूजी को हम बड़ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, यह नाच्ते का घोल हमें एकदम पतला ही तयार करना है, अब सूजी अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब इसके अंदर हम बागी के और इंग्रीडियन्ट एड़ कर लेते हैं मैंने हाफ ओनियन को इस तरीके से बारिक कट करके ले लिया है इसे हम एड़ कर देंगे और इसके अंदर मैं हाफ टेबल स्पून से भी कम हल्दी पौडर एड़ कर रही हूँ हाफ टेबल इस्पून के करी जीरा हाफ टेबल इस्पून के करी धनिया पौडर हाफ टेबल इस्पून के करी रेड चिली पौडर और हाफ टेबल इस्पून के करी चाट मसाला अगर आपके पाल चाट मसाला नहीं है तो चाट मसाला के बदले आप इसके अंदर अमचुर का पॉडर आड़ कर सकते हैं और इसके अंदर अपनी टेस्के अपाड़िंग हम नमक आड़ करेंगे अब हमने जो हरे मटर को ग्राइड करके रखा था वो ग्राइड के हुवा हरा मटर हम इसके अदर एड़ करेंगे अब बारिक कता हुव फ्रेश हरा धनिया इसके अदर में आड़ करूँगी अब इन सारी सामग्रयों को हम अच्छे से मिक्स कर लेगे अगर आपको लगे कि आपका ये जो बैटर है ज्यादा गाड़ा है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा water एट कर सकते हैं हमारा बैटर जो है एकड़ा है इसके अंदर हमें water एक्सटा एट करने की ज़रुत नहीं है अब हमारे नास्ते का बैटर जो है रेडी हो चुका है अब हम चलते हैं गैस की ओर गैस पर मैंने कड़ाई रखा हुआ है कड़ाई के अंदर मैं आदा चमच के करें तेल एट करूँगी और तेल को हम हलका सा गरम होने देते हैं तेल हमारा हलका सा गरम हो चुका है अब इसे हमें इसी तरीके से continue चलाते हुए मेडिया फ्लेम पे पकाना है जब तक कि ये पूरी तरीके से गाड़ा न हो जाया और पैन से अलग न होने लगे तब तक हम इसे पकाएंगे और गैस का फ्लेम आप बिल्कुल भी हाई न रखें आप चाहे तो इसके अंदर और भी वेजिटेबल आड़ कर सकते हैं जैसे कि कैपसिकम, बेंज इन सब वेजिटेबल को भी आप बारी कट करके इसके अंदर आड़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और इसे गाड़ा होने में से तीन से चार मिनट लगेंगे और फ्रेंज बहुत सारी हेल्दी रेसेपी मेरे चैनल पे है उसके लिए आप मेरे चैनल पे विजिट कीजिए और इस तरीके से इसे पकाने से क्या होगा हमने जो हरे मटर को ग्राइड करके इसके अंदर आड़ किया हुआ है वो हरे मटर का कच्चापन भी निकल जाएगा और हमारी सूजी भी जो है अच्छे से पक जाएगी अब आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से गाड़ा हो चुका है और पैन से अलग भी हो रहा है जब इस स्टेज पे ये आजाए तो आप समझें कि ये पूरी तरीके से रैड़ी है आप देख सकते हैं अब गैस का फ्लेव हम ओफ कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे अब ये हलका सा ठंडा हो चुका है इसे मैंने पूरी तरीके से ठंडा नहीं किया हुआ है इसे हमें हलका सा गरम ही रखना है अब इसके अंदर मैं 3-4 चमच के करीब चावल का आठा एट करूँगी चावल का आटा एड़ करने से क्या होगा हमारा यह जो नाच्ता है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब चावल का आटा भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम चलते हैं नेक्स प्रोसेस में मैंने थाली लिए थाली के अंदर मैंने थोड़ा सा ओईल ले लिया है ओईल को हम इस तरीके से स्प्रेट कर लेंगे थाली में और हमारे जो नास्ति का मिश्रण है वो हम इसके अंदर एड़ कर देंगे अब सारे नास्ते की मिश्ञन को मैंने थाली के अंदर अच्छे से स्प्रेड कर दिया हुआ है आप अपने पसंद के अदूशार इसका लेयर थोड़ा सा मोटा और पतला कर सकते हैं अब इसे हम सेट होने के लिए साइड में रख देंगे 10 ते 15 मिनिट के लिए आप चाहे तो इसे फ्रीज में भी रख के सेट कर सकते हैं पंदरा मिनट तक मैंने इसे सेट होने के लिए रखा हुआ था ये अच्छे से सेट हो चुका है अब इसे हम नाइफ से कट करेंगे आप अपने पसंद के अनुसार इसे किसी भी सेट में कट कर सकते हैं अगर ये कट करते समय नाइफ में चिपकता रहे तो आप समझ चाहिए कि आपका मिशरण जो है अच्छे से सेट नहीं हुआ है अब मैं इसे स्क्वेर सेट में कट करूँगी अब मैंने शारे मिशन को टिकी का सेव दे दिया हुआ है और इसे हम सेलो फ्राइ करेंगे तो सेलो फ्राइ करने के लिए मैं इसके अंदर ओईल एट करूँगी और ओईल को हम मीडियम फ्लेम पे गरम होने देंगे आप चाहे तो इसे डिप फ्राइ भी कर सकते हैं और हमने जो टिकी का सेव दिया हुआ है मिशन को उस टिकी को आप एक डबे में बन करके फ्रीज में भी रग सकते हैं आपको जब मन करें तब आप उस टिकी को इस तरीके स खा सकते हैं अब हमारा तेल गरम हो चुका है अब इसके अंदर हम एक एक करके टिक्की एड़ करेंगे चार से पास टिक्की हम एक बार में फ्राइ करेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पे लाइट ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे अब ये नीचे से थोड़ा सा ब्राउन कलर का हो चुका है इसे हम पलट लेंगे आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर आया हुआ है हमारे नास्ते का और इसे तुरंतरी डालने के बाद आप नहीं पलटे थोड़ा सा ये नीचे से सिख जाए तब ही आपको इसे पलटना है इसी तरीके से बाकी सारे हम पलट लेंगे अब इन सबको मैंने परट लिया हुआ है और मीडियम फ्लेम पे हमें इसे क्रिस्पी लाइट ब्राउन होने तक प्राइ करना है कि ये चारो तरब से एतम क्रिस्पी हो जाए और ब्राउन कलर का हो जाए अब हमारी जो टिक्की है वो नीचे से भी अच्छे से सिख चुकी है अब हमारा सूजी और हरे मटर का ये जो टिक्की है बनके तयार हो चुका है इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी के सारे टिक्की हम फ्राइ कर लेंगे अब हमारे सुजी और हरे मटर का जो नास्ता है बनके तयार हो चुका है और एक टिकी मैं आपको बताती हूँ कि हमारी टिकी जो है उपर से किती क्रिस्पी बनी हुई है और अंदर से किती सॉफ्ट आप देख सकते हैं कि यह उपर से कितना क्रिस्पी है और अंदर से उतना ही सॉफ्ट है मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ आप देख सकते हैं फ्रेंज अगर आपको यह सुजी और हरे मतर की टिक्की की रेसेपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कामेंट कीजिए और मेरे चैनल कवता की रेसेई को सब्सक्राइब कीजिए तो फ्रेंज फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेसेपी के साथ तब तक के लिए फ्रेंज गुडबाई